पिसम्हें रख्मान औरहीम, अस्सलाम अलाइकम, आपको रियार रेट और डॉलर रेट से अपडेट करते हूँ, मैं यहाँ पर वीडियो में सबसे पहले हम अगर डॉलर रेट के मतलब बात करने तो आपको मैंने कल बताया था टू अंडर प्लस में यानि कि एक रुपए से पैसे हो चुका है, हम यानि के आप यार डबल सेंचरी के ऊपर ही जा रहा है, और पिछले कुछ दिनों में अभी पैसो के हिसाब से बढ़ रहा है, हालां के पहले बाई दो तीन रूट के चलांगे लग रही थी, बार डबल सेंचरी कर चुका है जी डॉलर, और अगर हम र पाकस्तान में मामला चार रखी है, हकूमत की तरफ सही है, जो भी लॉंग मार्च बगरा निकाला जा रखा है, बार अल हम इसकी बैस में क्या पढ़ेंगे, लेकिन अल्ट अल्ट की जात रहम करे हमारे मुलक के ओपर, हमारी कंटरी के ओपर, यही बैस्ट है, तो बार अल ह अब मैं आपको यहां पर एक्सचेंज रेट दिखा दूँ, जो के रियाल के मतलब है, पहले आप देखने ही, 53 रुपया नवे पैसे हो चुका है, 54 हो चुका है, यह अब तक का हाई रेट है, पाकस्तान की तरीख में क्या साओधी रिवे के तरीख में भी बोल रहे हैं, आ पेरे भाई 20-30 सार भी पुराने उनकों पता होगा, आज तक 53-90 तक रेट नहीं गया है, रोज नया रकार्ड ही सामनी आ रखा है, इंडिया के मतलब बात करें तो 20-67 पैसे है, बंगलरेशी के बात करें तो 23-30 पैसे है, मुट्री बैंकों के हिसाब से अभी मैं आपको बत पानि रूपे 75-30 पैसे रेट रेट है, बंकल जज़ीरा के मतलब से बात करें, पानि रूपे 99 पैसे है, यन्य कि 33 रूपे बहुतरे पूरा रेट हो चुका है, 17 रियार फीज केसा है, राजी बैंक की बात करें, तो आपको 22 रूपे 89-30 पैसे मिलेगा और 10-17 रियार तीन क स minimizing की हिसाब के है वेस्टन यूनियंट की बात करें तो आपको 33 पैसे मिलेगा tutory साय की साव है तो सबसे मैं 33 बाने जा चुका है अब वी और इस हिसाब है साच ये जा रहा है मुझे लग रहा है कि आने वाले वीक में ये पच्पन क्रास कर जाएगा यानि कि आगे वारा जो अफ़ता है